उल्हासनगर शहर में आज 12 दिसंबर के दिन कोरोना के नए 12 मामले सामने आए हैं। इसी के साथ शहर में कुल कोरोना मरीजों की संख्या ग्यारह हज़ार एक सौ इक्यावन पहुँच चुकी है। वहीं आज आठ लोगों को डिस्चार्ज दिया गया है। इसी के साथ अब तक कोरोना मुक्त हुए लोगों की संख्या दस हज़ार तीन सौ बयानवे पहुँच चुकी है। वहीं कोरोना की वजह से अब तक तीन सौ उनसठ लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। इस समय शहर के 400 मरीज एक्टिव हैं, जिनमें से कोविड केयर सेंटर में 10, डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर में 50, डेडिकेटेड कोविड अस्पताल में 15, होम आइसोलेशन में एक सौ छप्पन व उल्हासनगर मनपा क्षेत्र के बाहर एक सौ उनहत्तर लोगों का इलाज चल रहा है। आज जिन बारह मामलों की जानकारी हमें मिली है उनमें कैंप नंबर एक से तीन मामले शामिल हैं, जिसमें चरणदास चौक परिसर से एक, अलग अपार्टमेंट गोल मैदान परिसर से एक व एक मामला सेंचुरी कॉलोनी शाहड मुरबा रोड परिसर का बताया जा रहा है। वहीं कैंप नंबर दो से आज दो मामले सामने आए हैं, जिसमें नगर न्यूज़ के पास परिसर से एक, वहीं बैरक नंबर 580 परिसर का एक मामला बताया जा रहा है। वहीं कैंप नंबर तीन से आज तीन मामले सामने आए हैं, जिसमें सीमा अपार्टमेंट खेमानी चौक परिसर से एक, वागड़ीपारा परिसर से एक व एक मामला Om Sai cooperative housing society Kalyan Ambernath road परिसर का बताया जा रहा है। वहीं कैंप नंबर चार से आज चार मामले सामने आए हैं, जिसमें वीनस टाकीज के पीछे परिसर से दो व कैंप नंबर चार के दो और मामले बताए जा रहे हैं। कैंप नंबर पाँच से आज एक भी मामला सामने नहीं आया है। टाउन दर्शन इसी तरह से रोज़ आपको अपडेट देता रहेगा। ये अपडेट जानने के लिए जल्द से जल्द Town Darshan News को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन जरूर दबाएं। नमस्कार।